दोस्तों, यदि आप मेरे जैसा यूट्यूब का DP बनाना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करके न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर लेना होगा। तो चलिए मैं न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोगों को क्या करना होगा, नीचे दिखा रहा होगा चौथे नंबर पर एक ऑप्शन, इस ऑप्शन पर क्लिक करके कलर वाले ऑप्शन पर पहले नंबर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से पेज को व्हाइट कर लेना है और यहाँ टिक के निशान पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दिखा रहा होगा तीसरे नंबर पर आप लोगों को एक logo का ऑप्शन, उस logo पर आपको क्लिक करना है, इंपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है दूसरे नंबर पर। यहाँ से वो फ़ोटो ले लेना है जो आप DP में लगाना चाहते हो। तो चलिए मैं चूज कर लेता हूँ, ये वाला आप लोगों को फ़ोटो दिख रहा होगा, इसको चूज करके और नीचे सर्किल का ऑप्शन दिख रहा है, इस सर्किल वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। देखिए मैं दिखा दिया। उसके बाद आपको यहाँ से DP इतना जो है आपको क्रॉप कर लेना है और उसके बाद इसको बीच में ले आकर के रख लेना है। तो चलिए मैं रख लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर के निशान में इसको थोड़ा सा टेढ़ा कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर दिखा रहा होगा एक ऑप्शन जो है बॉक्स का ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करके सेव टू गैलरी में इसको सेव कर लेना है। उसके बाद चलिए यहाँ पर आप लोगों को एक और भी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है पिक्स आर्ट एप्लीकेशन। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद अलाउ का ऑप्शन आएगा और एडिट ए फोटो पर आपको क्लिक कर देना है। फिर अलाउ का ऑप्शन आएगा, उसके बाद आपको वो फोटो जो है चूज कर लेना है जो आप पिक्सल ऐप में बनाए थे। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर नीचे नीचे के साइड में आपको दिखा रहा होगा स्टिकर का ऑप्शन, उस पर क्लिक करना है और नेट को ऑन कर लेना है अपना। तो चलिए मैं नेट को ऑन कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर सारा स्टिकर आ गया। सर्च वाले ऑप्शन में लिखना है पेप्सी। देखिए मैं लिख भी दिया और सर्च कर दे रहा हूँ। सर्च करने के बाद आपको देखिए बहुत सारा इमेज आ गया। ऊपर आप लोगों को एक दिखा रहा होगा गोल का ऑप्शन जिसमें लिखा है पेप्सी, आप देख भी सकते हो। तो चलिए नीचे चलते हैं, उससे भी अच्छा देखते हैं कि कौन सा सर्किल है। और उसके बाद आप लोगों को थोड़ा थोड़ा नीचे चलते हैं। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा और नीचे चलते हैं। देखिए यहाँ पर दिख रहा है पेप्सी लिखा गया है, लेकिन एकदम पूरा चटका है, इसको ओपन कर लेना है। और इसके बाद थोड़ा सा जो है DP इतना कर लेना है। करने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर आप लोगों को दिखा रहा होगा एक ऑप्शन इरेजर का, उसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से थोड़ा सा जूम कर लेना है इसको और यहाँ पर जितना भी ये पेप्सी लिखा गया बीच के पार्ट को इरेज कर देना है। तो देखिए मैं इरेज कर दे रहा हूँ।
अपने हाथों से थोड़ा-थोड़ा उस पर चलाना है। जैसे ही आप चलाओगे ये पूरा जो है हट जाएगा। इस लेयर को हटने के बाद आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। यहाँ पर ट्रिक के निशान पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। देखिए सही हो गया। ट्रिक के निशान पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ मान लीजिए कि अपने चैनल का नाम लिखना है तो यहाँ नीचे टेक्स्ट का ऑप्शन दिखा रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद मेरे चैनल का नाम है टेक ऑफ इंडिया, तो मैं लिख लेता हूँ टेक ऑफ इंडिया। देखिए मैं टेक ऑफ यहाँ पर लिखूँगा। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर ले आकर के ऊपर सेट कर देना है। देखिए कुछ इस तरह का। और आप लोगों को क्या करना होगा, ऐसे ही अपने चैनल का नाम आप जो है सेट करिएगा। टेक ऑफ लिखा गया, उसके बाद एक बार और टेक्स्ट लिखेंगे। टेक्स्ट लिखने के बाद इसमें क्या करेंगे, टेक ऑफ इंडिया लिखा गया तो यहाँ पर लिखेंगे टेक ऑफ लिखा गया इंडिया 2 मिलियन लिखेंगे। तो यहाँ पर मैंने टू एम लिख दिया और ओके कर दिया। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, थोड़ा सा छोटा करके और यहाँ पर लगा लेना होगा। लगाने के बाद आप कोई भी कलर करना चाहते हो इसमें तो आप लोगों को यहाँ कलर का ऑप्शन नीचे दिख रहा होगा, नीचे, या फॉन्ट चेंज करना चाहते हो तो नीचे ही है, आप चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पर कलर देखिए बहुत सारा ग्रेडियंट कलर है, आप वो भी चूज कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए मैं ये जो है कलर कर लेता हूँ, जो पीला बहुत ही अच्छा लग रहा है, और इसको ओके कर लेना है थोड़ा सा टेढ़ा करके। और उसके बाद ऊपर के निशान पर आप लोगों को दिख रहा होगा ट्री ट्रिक का ऑप्शन, उसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये एक तीर का निशान दिख रहा होगा, इसको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद ये आपका गैलरी में सेट हो जाएगा। लेकिन अभी भी आप लोगों को कुछ करना है जो मैं आगे बता रहा हूँ। इसको क्या करना है, पिक्सल लैब एप्लीकेशन में फिर से शेयर करना है। जैसे ही मैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन में शेयर करता हूँ, यहाँ पुराना वाला फ़ोटो आ जाता है, तो उसको एक बार बैक कर लेना है। फिर से इस सर्किल को सिलेक्ट करके और अपने DP का फ़ोटो को जितना भी कवर DP में आया है उसको कट करके आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ट्रिक के निशान पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो देखिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर बराबर कर लेता हूँ DP के पूरा जो है साइज़ में, और यहाँ से ट्रिक के निशान पर क्लिक करके और ऊपर बॉक्स वाला ऑप्शन दिखा रहा है उस पर क्लिक करके यहाँ पर सेव टू गैलरी में ओपन कर देते हैं। उसके बाद चलते हैं गैलरी में, ओपन करके दिखाता हूँ कि DP कैसा बना है। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को DP सारा दिख रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कोई नया टॉपिक।